दोस्तों, आज रो के अंदर Rey Mysterio and Dominik Mysterio का सिंगल मैच होता है। मैच में दोनों की परफॉर्मेंस सही चल रही थी एंड इतने में Liv Morgan आ जाती है रिंग साइड पर एंड वो वहां पर दोस्तों जब Rey Mysterio उन्हें पंच मारते हैं Dominik Mysterio को, तो Dominik Mysterio Liv Morgan के ऊपर जा पड़ते हैं, जिसके बाद Liv Morgan उन्हें पकड़ लेती है एंड इसका फायदा उठाकर Rey Mysterio उन्हें रिंग के अंदर ले जाते हैं, जिसके बाद zelina vega भी दिखाई देती है एंड वो Liv Morgan को रिंग साइड से आउट करने की कोशिश करती है, लेकिन दोस्तों इस बीच टॉप रोप पर Dominik Mysterio थे एंड वो गिर गए, जिसके बाद 619 लगाते हैं Rey Mysterio एंड उन्हें पिन कर लेते हैं एंड यहां पर दोस्तों Rey Mysterio की जीत होती है। First time ever Liv Morgan की इंटरफेरेंस की वजह से Dominik Mysterio को हारना पड़ा है, जिसके बाद Liv Morgan उनसे माफ़ी मांगती है कि ये गलती से हो गया। एंड दोस्तों अब लग रहा है Liv Morgan and Dominik Mysterio का जो रिलेशन चल रहा है उसमें थोड़ी दरार पड़ सकती है। बाकी देखना होगा जजमेंट डे में Liv Morgan का इन फ्यूचर क्या रोल रहता है। वैसे आपको Liv Morgan and Dominik Mysterio का जो इंटरेक्शन चल रहा है रो के अंदर वो पसंद आ रहा है या नहीं, कमेंट करके बताना, वीडियो लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना।